Hello everyone, welcome to my channel codestorywithMIK. तो आज हमने Recursion Concepts And Questions के playlist का वीडियो नंबर 9 करने जा रहे हैं, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मोटिवेशन हमेशा याद रखना है, setting a goal for each day और week will help you measure your progress and give you a sense of accomplishment. हर दिन का यार या तो फिर एक हर एक वीक का एक गोल बना लो कि आपको इतने दिन में इतना करना है, क्योंकि उससे फ़ायदा क्या होता है ना, जब आप कर लेते हो तो आपको एंड ऑफ द डे में बहुत ही सेटिस्फैक्शन मिलती है कि आपने एक गोल सेट किया और आपने उसको अचीव कर लिया। तो वो जो सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन है ना, उसकी वजह से भी एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, पता है। और वो कॉन्फिडेंस काफ़ी हेल्पफुल होता है आपके लिए, आपको फर्दर मोटिवेट करने के लिए, आगे और हार्डवर्क करने के लिए। याद रखना, अगर इस चीज़ को अगर हैबिट में बनाओगे तो बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। तो <clears throat> आगे बढ़ते हैं। और अनफॉर्चुनेटली मैं I was not well in from last 2 days, इसीलिए कल वीडियो नहीं आ पाई थी Recursion की। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, Quick Sort पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो Recursion का बहुत ही ब्यूटीफुल यूज़ है इस एल्गोरिदम में भी, इसीलिए मैंने Recursion के playlist में इसको डाला है। सबसे पहले तो यही समझेंगे, जैसे मर्ज सॉर्ट में कैसे समझा था कि मर्ज सॉर्ट क्या बोल रहा है, पहले वो तो कर लें, ठीक है। Quick Sort भी में भी वही देखेंगे कि Quick Sort ने क्या बोला हमें करने को, तो वो करते हैं और देखते हैं कैसे उसमें Recursion का यूज़ किया गया है, ठीक है। First of all, what does Quick Sort instructs us to do, देखते हैं क्या बोलता है। Quick Sort को मैंने सिर्फ 3 भाग में बांटा है, 3 ही स्टेप में ख़त्म हो जाता है ये। सबसे पहला पिवट सिलेक्शन, अभी हम लोग डिटेल में समझेंगे कि हर एक स्टेप क्या है। दूसरा है उस पिवट के हिसाब से पार्टीशन कर दो अरे का। तीसरा रिकर्सिवली सेम चीज़ करते रहो, ठीक है। पिवट सेलेक्ट किया, फिर पार्टीशन किया अरे का इस पिवट के अराउंड, और उसके बाद रिकर्सिवली इन लोगों को भी सॉल्व करते रहा सेम तरीका से, ठीक है। मतलब रिकर्सिवली स्टेप 1 और स्टेप 2 को करते रहो until your array is sorted. तो देखा जाए तो थर्ड स्टेप की वजह से ही मैंने इसको इस playlist में डाला है, क्योंकि Recursion का बहुत बढ़िया इस्तेमाल है इसमें, ठीक है। तो देखते हैं क्या कह रहा है। ये जो 3 स्टेप है ना, ये 3 स्टेप को लगा कर देखते हैं और देखते हैं कैसे ये 3 स्टेप मिलकर मेरे एक गिवन अरे को सॉर्ट कर सकता है। तो मैंने ये एग्जाम्पल लिया है अरे को 8327965, ठीक है। इसमें लो है स्टार्टिंग पॉइंटर और हाई जो है वो एंड में है, ठीक है। चलो देखते हैं ये क्या बोलता है। सबसे पहले तो इसने बोला था कि एक पिवट चुन लेना, पिवट सिलेक्शन। तो अब पिवट सिलेक्शन के बहुत सारे तरीके होते हैं। पिवट सिलेक्शन का मतलब सिंपल मतलब यही है कि किसी एक महान आदमी को या तो महान एलिमेंट को चुन लो, और वो महान एलिमेंट को आप चुनने का बहुत सारा तरीका है। हो सकता है आप महान एलिमेंट हमेशा पहले वाले एलिमेंट को चुनो, हो सकता है आप रैंडमली किसी भी एलिमेंट को महान एलिमेंट चुन लो, या तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जो पिवट एलिमेंट चुनेंगे, जो महान इंसान है, वो हमारा हमेशा लास्ट वाला होगा, ठीक है। वो हमेशा एलिमेंट हमें, हम लास्ट वाले को ही उठाएँगे, ठीक है। चलो पिवट सिलेक्शन तो हमने कर लिया कि ये बंदा मेरा पिवट एलिमेंट होगा। उसके बाद पता है क्या है स्टेप में, उसके बाद बोलता है पार्टीशन करो। और पार्टीशन का मतलब क्या है कि इस अरे को कुछ इस तरह पार्टीशन कर दो कि ये जो फाइव है ना, फाइव फाइव को ऐसी जगह रखो कि फाइव के लेफ्ट साइड के सारे एलिमेंट्स फाइव से इक्वल या तो छोटे हों और फाइव के राइट साइड के सारे एलिमेंट फाइव से इक्वल या तो फाइव से बड़े हों। ठीक है, देखते हैं क्या बोल रहा है। तो जो बोल रहा है वो करता हूँ। मतलब मैंने क्वेश्चन में क्या बोला कि पार्टीशन कर दो। पार्टीशन करने का मतलब क्या हुआ, जो अपने पिवट एलिमेंट चुना था, फाइव को चुना था ना, तो फाइव को ऐसी जगह रखो कि फाइव के लेफ्ट साइड में सारे उनसे फाइव के इक्वल या तो उससे छोटे एलिमेंट हो। तो फाइव की जगह फाइव से छोटे एलिमेंट कौन कौन से है देखता हूँ। थ्री छोटा है, यस। टू छोटा है, यस। सेवन छोटा नहीं है, नाइन छोटा नहीं है, सिक्स, फाइव, फोर छोटा है, फोर छोटा है। फिर फाइव की बारी आई तो फाइव मैंने यहाँ लिख दिया। अब देखो यहाँ ध्यान दो, मैंने पार्टीशन कर दिया है, फाइव के लेफ्ट में सारे एलिमेंट्स फाइव से छोटे हैं। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है जो रिमेनिंग एलिमेंट है वो फाइव से बड़े होंगे। देखो तो पहला है मेरा एट जो फाइव से बड़ा है, उसके बाद सेवन है जो फाइव से बड़ा है, उसके बाद नाइन है जो फाइव से बड़ा है, उसके बाद सिक्स है वो नाइन फाइव से बड़ा है। तो देखो हमने बहुत बढ़िया से पार्टीशन कर दिया है दो हाफ में, दो, दो भाग में इसको। पहला भाग कौन सा है, जो फाइव के लेफ्ट साइड में आएगा, ठीक है, जो फाइव से छोटे होंगे या तो फाइव से इक्वल होंगे। दूसरा भाग जो राइट साइड में आएगा फाइव को, वो फाइव से बड़े होंगे। ठीक है, तो अब एक चीज़ आप नोटिस करो यार, ये जो आपका इनपुट है, अगर आपने इसको सॉर्ट कर दिया तो देखो कुछ ऐसा दिख रहा होगा। ये पहले टू आएगा, फिर थ्री आएगा, फिर फोर आएगा, टू थ्री फोर, उसके बाद सिक्स आएगा, फिर सेवन आएगा, फिर एट, फिर नाइन, सॉरी टू थ्री फोर के बाद फाइव आएगा, फिर सिक्स आएगा, सेवन आएगा, एट आएगा, नाइन आएगा। ठीक है, जब सॉर्ट करोगे तो रिजल्ट यही आना चाहिए। तो अब एक चीज़ यहाँ नोटिस करो, इसमें जो फाइव है ना, फाइव का इंडेक्स देखो तो क्या है, zero one two, third index है। तो एक चीज़ नोटिस पता है क्या करोगे, ये जो आपने पार्टीशन किया है ना, अब देखो जो फाइव है ना वो अपने एग्जैक्ट करेक्ट इंडेक्स में पहुंच चुका है अभी ही। भले फाइनल जो आंसर हमारा आएगा सॉर्टेड, उसमें फाइव का इंडेक्स थ्री होगा ना, फाइव अभी ही अपने करेक्ट इंडेक्स में पहुंच चुका है। तो पता है पार्टीशनिंग का असल मकसद यही था कि भाई हम क्या करेंगे, एक, एक महान इंसान को चुनेंगे जिसको हम पिवट एलिमेंट बोलते हैं, और उसको ना अपने एकदम करेक्ट पोजीशन पर पहुंचा के उसको फ्री कर देंगे कि भाई अब तुम ज़िंदगी भर इसी पोजीशन पर रहोगे, जब और ये सॉर्टेड भी हो जाएगा ना तब तक तुम यहीं पर रहोगे। तो पता है फाइव इज़ हैप्पी नाउ. अब फाइव को तुम छुओगे ही नहीं, है ना, फाइव को तुम बिल्कुल नहीं छुओगे। फाइव के अलावा जो एलिमेंट है हाँ उनको हमें वापस से सॉर्ट करना पड़ेगा। लेकिन पार्टीशन का असली मकसद यही था कि एक एक करके हम सारे एलिमेंट्स को अपने करेक्ट पोजीशन पर पहुंचाते थे। तो इस बार क्या हुआ, फाइव अपने करेक्ट पोजीशन पर पहुंच गया। तो फाइव तो करेक्ट इंडेक्स पर पहुंच चुके हैं, ये हमें पता है। बट <clears throat> फाइव के अलावा जो पार्ट है, जैसे ये वाला पार्ट है, ये अभी अनसॉर्टेड है अभी भी। फाइव के राइट साइड वाला पार्ट है, देखो ये भी अभी भी अनसॉर्टेड ही है, लेकिन हाँ ये सॉर्टेड है, अपने जगह पर है।
ठीक है, तो अब, अब इसके बाद थर्ड स्टेप क्या था, देखो थर्ड स्टेप, इसीलिए तो थर्ड स्टेप में बोला कि भाई देखा जाए तो अगर, अगर आप इस प्रॉब्लम को देखो, इतने प्रॉब्लम को खाली देखो, सिर्फ इतने पार्ट को देखो, तो ये खुद में एक सिमिलर सा प्रॉब्लम है, अनसॉर्टेड है, इसको सॉर्ट करना है, तो यहाँ पर फिर से सेम स्टेप लगा दो, pivot selection partitioning, same step लगा दो। मतलब क्या बोल रहा है, ये जो थ्री टू फोर है ना, थ्री टू फोर, इसको अलग से मैं लिख के दिखा देता हूँ कि इसमें भी सेम दिमाग लगाओ। इसमें एक पिवट महान इंसान को चुनो, फोर को आपने चुना, और कुछ इस तरह अरेंज करो कि फोर के लेफ्ट साइड में सारे एलिमेंट फोर से छोटे हों, फोर के राइट साइड में फोर से सारे बड़े एलिमेंट हो। तो देखते हैं यहाँ पर अगर मैं इसको रीअरेंज करूँ ऐसा कि फोर, अ, से फोर के लेफ्ट साइड में सारे छोटे एलिमेंट हैं, फोर से छोटा ये है, फोर से छोटा ये भी है, और फोर खुद आ गया। अब कोई बड़ा एलिमेंट है ही नहीं, तो ये खुद देखो। अब एक चीज़ ध्यान दो, ये फोर अपने एकदम करेक्ट जगह पे पहुंच चुका है। अब बाकी जो थ्री टू है इनको आपको सॉर्ट करना पड़ेगा, तो फोर भी अपने करेक्ट जगह पे पहुंच गया। ठीक है, सिमिलरली इस हाफ में भी हम सेम चीज़ लगा देंगे। तो यही आप चीज़ देख रहे हो, Recursion इसीलिए तो लगाया गया ना, क्योंकि इतना बड़ा सब प्रॉब्लम था, आप इसको नहीं सॉल्व कर पाए, तो आपने क्या किया, एक छोटे से बंदे को सॉल्व कर दिया, और आप बोल रहे हो कि ये दोनों जो सब प्रॉब्लम है इन दोनों को सेम Recursion के तरीके से सॉल्व कर दो, Recursion कॉल मार के सेम तरीके से सॉल्व कर दो, है ना। तो ये सब प्रॉब्लम जो है ना, ये सब प्रॉब्लम है, ये भी सब प्रॉब्लम है, सिमिलर ही तो प्रॉब्लम है, अनसॉर्टेड है, उसको सॉर्ट करना है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब एक और चीज़ ध्यान दो, यहाँ पर अगर आप ध्यान दो तो हमने सेम अरे में ही चेंजेस कर दिए हैं। मतलब स्टार्टिंग में हमारा अरे कुछ ऐसा दिख रहा था, और पता है जब हमने पार्टीशनिंग करी तो ऐसा कुछ हो गया, तो एक्चुअली में ये सेम अरे है, उसी में ये सारा काम हुआ है। तो अब हमारा अरे जो ना कुछ ऐसा हो चुका है। ठीक है, तो अब हमारा ओरिजिनल अरे ये हो चुका है, इसी को हमने मॉडिफाई कर दिया है। ठीक है, याद रखना ये चीज़ मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि आप जो भी चेंजेस कर रहे हो ना वो एक्चुअली में ओरिजिनल अरे में ही चेंजेस कर रहे हो। ठीक है, अलग से आप, आपको कोई अरे लेके उसको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैंने यहाँ पर बोला ना कि यहाँ पर अब इस पार्ट को आपको सॉर्ट करना है, तो ऐसा मत करना कि अलग से एक अरे ले लो, फिर थ्री टू फोर को सॉर्ट कर लो, फिर यहाँ पर डाल दो, ऐसा नहीं है, आप सेम अरे में ही चेंजेस कर सकते हो। ठीक है, कैसे करोगे वो देख लो, बहुत सिंपल है। आपको ये तो पता है ना कि भाई अब जो सॉर्टिंग करना है बस इसमें करना है, और अब जो सॉर्टिंग करना है बस इसमें करना है। कभी ज़िंदगी में ऐसा नहीं होगा कि आपने यहाँ पर, अ, जब सॉर्टिंग करी इन तीनों एलिमेंट में तो कोई एलिमेंट ऐसा निकल आए जो यहाँ पर चला, जो यहाँ पर जाने लायक होगा। नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये सारे एलिमेंट जो होंगे ना, जो फाइव के लेफ्ट साइड में है, वो सारे फाइव से छोटे हैं, तो वो सॉर्ट होकर इधर ही कहीं पर रहेंगे, है ना, वो सॉर्ट होकर इसी दुनिया में रहेंगे, कहीं यहाँ बाहर नहीं जाएंगे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, जब हम Recursion कॉल मारेंगे ना, फर्दर। तो पता है मैं दो Recursion कॉल मारूंगा, मैं बोलूँगा कि भाई सेम तरीके से इसको सॉल्व कर दे और ये होगा मेरा लो हो जाएगा इस अरे का, और इसका मान लेते हैं ये पिवट इंडेक्स है, ठीक है, और ये हो जाएगा पिवट इंडेक्स माइनस वन। तो मैं क्या बोलूँगा, दोबारा से Recursion कॉल करूँगा और बोलूँगा कि भाई लो और पिवट इंडेक्स माइनस वन वाले अरे को सॉर्ट कर दो, ठीक है। सेम अरे में काम करेंगे, बस इंडेक्स हमें पता होगा कि इतना से इतना तक को ही करना है, है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक को, ठीक है। और एक और कौन है, ये देखो पिवट इंडेक्स प्लस वन है, और ये हाई था ना हमारा, याद है स्टार्टिंग में हमने लो और हाई ये लिया था, उसके बाद हमने इसको दो सब प्रॉब्लम में तोड़ दिया, लो और, अ, पिवट इंडेक्स माइनस वन, और एक क्या है पिवट इंडेक्स प्लस वन से लेकर हाई तक। तो अब देखो दो सब प्रॉब्लम्स आ गए हमारे पास, पहले सब प्रॉब्लम का लो ये है और हाई ये है, दूसरे सब प्रॉब्लम का लो ये है और हाई ये है, और उन दोनों में भी सेम चीज़ लगा देंगे, ठीक है। तो देखा जाए तो हमारा Recursion कुछ बहुत सिंपल सा दिख रहा है, मतलब एकदम तीन या चार लाइन का ही कोड है। सिंपल सा सॉल्व फंक्शन मान लेते हैं मैंने लिखा, या तो सॉल्व ना लिख के क्विक सॉर्ट लिखते हैं, क्विक सॉर्ट लिखते हैं, ठीक है। हमें क्या दे रखा था, हमें अरे दे रखा था, हमें लो दे रखा था और हमें हाई दे रखा था। तो स्टार्टिंग में जो अरे दे रखा है उसका लो जीरो इंडेक्स होगा और हाई क्या होगा, एन माइनस वन इंडेक्स होगा। स्टार्टिंग में यही तो था हमारे पास इनपुट, ये वाला स्टार्टिंग इनपुट यही था, ठीक है। स्टार्टिंग में हमारे पास यही होगा। तो अब मैंने क्या बोला था आपको कि सबसे पहले पार्टीशनिंग कर देंगे, है ना। तो मैं सबसे पहले पार्टीशनिंग कॉल करूँगा। अब वो पार्टीशनिंग के लिए अलग से हम लोग समझेंगे। पार्टीशनिंग कॉल करूँगा, उसमें भेज दूंगा कि अभी जो अरे है हमारा उसका लो ये है और हाई ये है, पार्टीशनिंग करो और मुझे पार्टीशनिंग इंडेक्स ला कर दे दो। तो पार्टीशनिंग का काम क्या है ना, वो पार्टीशनिंग हम लोग अभी समझेंगे। इसका काम ये है कि ये पार्टीशनिंग करेगा और हमें पार्टीशनिंग इंडेक्स ला के दे देगा, ठीक है। लो और हाई हो गया। अब जैसे ही पार्टीशनिंग इंडेक्स मिला, मैं फिर से सेम क्विक सॉर्ट को कॉल कर दूंगा, क्विक सॉर्ट को कॉल कर दूंगा, सेम क्विक सॉर्ट रिकर्सिवली कॉल कर रहे हैं अरे, है ना। और लो तो होगा ही, लेकिन जो लेफ्ट हाफ है, देखो ये वाला हाफ, अभी मैं इसके लिए Recursion कॉल कर रहा हूँ, है ना, पिवट इंडेक्स माइनस वन, इसका हाई क्या होगा, पिवट इंडेक्स जो भी आए माइनस वन, क्योंकि भाई जो पिवट इंडेक्स वाला बंदा है वो तो अपने करेक्ट पोजीशन पर आ चुका है, अब उसको क्यों छोड़ेंगे दोबारा, है ना। तो उसको आपको सॉर्ट करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट कॉल सेकंड हाफ के लिए क्विक सॉर्ट अरे और पिवट इंडेक्स प्लस वन से लेकर इसका राइट हाई जो है वो ये है, राइट। ये वाला क्विक सॉर्ट हमने इसके लिए लिख दिया, है ना। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि ये मेरा सॉर्ट करके ला देगा। यही तो है Recursion लीप ऑफ फेथ, है ना। मैंने ट्रस्ट कर लिया कि वो मेरा करके ला देगा, मुझे कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैंने बस एक एलिमेंट को अपने करेक्ट जगह पर ला दिया, उसका लाइफ सेट कर दिया, है ना। वो कौन था? 5 था, जो कि पिवट इंडेक्स पर बैठा रहेगा, और उससे उसके लेफ्ट वाले एलिमेंट और उसके राइट वाले एलिमेंट को मैं बोलूँगा कि भाई इनको सॉर्ट करके ले आओ। मैंने एक एलिमेंट को सॉर्ट कर दिया है और मुझे ट्रस्ट है कि ये करके ला देगा। यही है ट्रस्ट, Recursion का ट्रस्ट यही है, है ना, ठीक है। और सिंस आपने Recursion कॉल किया ही है तो आपको बेस केस लिखना चाहिए, वरना कभी ख़त्म ही नहीं होगा ये, ठीक है। तो आप खुद सोचो, बेस केस कब आएगा, थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो खुद समझ में आ जाएगा। बेस केस होगा, देखो लो ये है और एक समय एक केस में पिवट इंडेक्स माइनस वन है, ठीक है, और एक में पिवट इंडेक्स प्लस वन है और ये हाई है, ठीक है। तो अगर ऐसा केस हो गया कि लो जो है वो ग्रेटर देन हाई हो गया, ऑब्वियस सी बात है तब तो इनवैलिड अरे है ना। हमेशा लो हाई से छोटा होना चाहिए, है ना। जैसे ये अगर लो है, ये हाई इंडेक्स है, तो ऑब्वियस लो हमेशा हाई से छोटा या तो इक्वल होना चाहिए, लो हाई से बड़ा नहीं हो सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि लो यहाँ आ गया और हाई यहाँ आ गया, ऐसा नहीं हो सकता। इसका मतलब हो गया कि आपने सारे एलिमेंट देख लिए हैं। सबसे बेसिक सा, अ, बेस केस है, कई जगह आपने यूज़ भी किया होगा। तो सिंपल सा डाल देना कि अगर लो ग्रेटर देन हाई हो गया तो ऑब्वियस सी बात है हमने सारे एलिमेंट देख लिए हैं, ये तो इनवैलिड केस हो गया ना, लो कभी हाई से बड़ा हो ही नहीं सकता। तो कुछ नहीं करना, यहाँ से रिटर्न कर देना, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब एक चीज़ ध्यान दो, अ, हम यहाँ कुछ रिटर्न नहीं कर रहे हैं, तो ये इसको वॉइड में डिफाइन कर रहा हूँ, ठीक है। सेम अरे में ही हम मॉडिफिकेशन करते जाएँगे, ठीक है। तो यहाँ तक तो बड़ा बढ़िया से समझ में आ गया। देख रहे हो बस 3 लाइन का कोड है लिटरली, इसीलिए मुझे Quick Sort बहुत पसंद है, है ना। बस 3 लाइन, पार्टीशनिंग लिखा, लेफ्ट साइड कॉल कर दे, राइट साइड कॉल कर दे, कहानी खत्म हो गया। सबसे इजी कोड मुझे इसी का लगता है, ठीक है। अब बस हमें क्या करना है, पार्टीशनिंग करनी है। और पार्टीशनिंग में क्या करना था वो तो पता ही है, हमें जो भी अरे मिलेगा, जैसे पार्टीशनिंग में मैं क्या भेज रहा हूँ, अरे है, उसका लो ये है, हाई ये है, ठीक है। मुझे मिल गया अरे मिल गया। अब मुझे इसमें पार्टीशनिंग करनी है, तो पार्टीशनिंग में पिवट इंडेक्स मैंने बोला था आप किसी को भी चुन सकते हो, तो हम हर बार क्या करेंगे, लास्ट वाले को चुन लेंगे। बहुत सारे तरीके होते हैं चुनने के, एक होता है रैंडम, किसी भी रैंडम इंडेक्स को पिवट चुन लो, ठीक है, और उसको ऐसे जगह, अ, प्लेस कर दो such that all the elements left to it are smaller than it और equal to it and all the elements right to it are greater than it, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसी को चुन लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आप स्टार्टिंग वाले एलिमेंट को भी चुन सकते हो। बस मुद्दा क्या है कि आपको इस तरह का पार्टीशनिंग कर देना है, आप जिसको भी चुनो आप पर है। मान लेते हैं आपने 8 को चुना होता तो आपको 8 को करेक्ट जगह लाना पड़ता, है ना। 8 को आप ऐसे जगह लाते कि भाई 8 के लेफ्ट में सारे एलिमेंट्स 8 से छोटे या इक्वल होने चाहिए, राइट साइड में सारे उससे बड़े होने चाहिए, ठीक है। तब उस केस में हमारा अरे थोड़ा अलग दिख रहा होता है ना। तो हम क्या करेंगे, लास्ट वाले को ही पिवट मानेंगे और पार्टीशनिंग करेंगे। तो देखते हैं कि पार्टीशनिंग कैसे करेंगे, पूरा फुल ड्राई रन करके देखेंगे, पूरा ट्री, पूरा अरे को सॉल्व करके देखेंगे कि जब तक ये सॉर्टेड ना हो जाए, ठीक है।
तो देखो आप पार्टीशनिंग करते हैं, देखते हैं पार्टीशनिंग करते करते हमारा अरे सॉर्ट हो जाता है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ कि सेम ही अरे है ये, इसी में जो मॉडिफिकेशन करोगे सब इसी अरे में हो रहा होगा। तो मान के चलते हैं हमने पिवट एलिमेंट ले लिया फाइव को। अब हमारा फ़र्ज़ क्या बनता है कि फाइव को मैं करेक्ट जगह डाल दूँ, सच that five से जितने भी छोटे एलिमेंट्स हैं फाइव के लेफ्ट साइड में होने चाहिए। जैसे थ्री जो है फाइव से छोटा है, टू फाइव से छोटा है, उसके बाद फोर फाइव से छोटा है, उसके बाद फाइव खुद है, उसके बाद फाइव से बड़ा सिक्स है, सेवन है, एट है और नाइन है, ठीक है। तो आपने एक चीज़ नोटिस किया, हमने पार्टीशनिंग कर दी। अब पार्टीशनिंग का कोड कैसा होगा, कितना सबसे अच्छा कोड क्या है पार्टीशनिंग करने का, वो मैं आपको दिखाऊंगा ड्राई रन करके प्रॉपरली, ठीक है। बट आप देखो पहले कि हो क्या रहा है पार्टीशनिंग में। तो एक्चुअली में ना ये जो मॉडिफिकेशन हुआ है ना वो इसी अरे में हुआ है। ये मत सोचना कि मैंने एक अलग अरे बनाया ये करने के लिए, नहीं, हमने ये जो चेंजेस आए हैं ना ये एक्चुअली में इसी अरे में हुआ है, ठीक है। इस कन्फ्यूजन में मत रहना, ठीक है। हमने कोई भी एक्स्ट्रा अलग से अरे नहीं लिया है, जो चेंजेस कर रहे हैं इसी में कर रहे हैं। इसीलिए क्विक सॉर्ट एल्गोरिदम को इन प्लेस एल्गोरिदम भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि भाई इसमें आपने सेम इनपुट में ही सारे चेंजेस करते जा रहे हो, आप अलग से आपने कोई इनपुट नहीं लिया है, ठीक है। तो हम सेम चेंजेस, सेम जो चेंजेस कर रहे हैं वो सेम इनपुट में हो रहा है। तो एक्चुअली में ये जो चेंज दिख रहा है ना वो मेरा ओरिजिनल अरे ही है, बस हमने उसको मॉडिफाई कर दिया है, ठीक है। तो अब आप इसको ही देखो, इसको मत देखो अब, अब आप इसको देखो कि यही आपका ओरिजिनल अरे है, उसी में आपको ने मॉडिफिकेशन करके आपने इसको क्या कर दिया है, आपने इसको पार्टीशनिंग कर दिया। देखो लेफ्ट साइड में सारे फाइव से छोटे हैं, राइट साइड में सारे फाइव से बड़े हैं। और हमारा पिवट इंडेक्स कौन है भैया, हमारा पिवट इंडेक्स ये है, ठीक है। यही पिवट इंडेक्स हम रिटर्न करते हैं पार्टीशनिंग से। देखो यहाँ पर पिवट इंडेक्स में क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा ना, थर्ड इंडेक्स आ जाएगा। तो अब मैं बोलूँगा कि भाई सेम चीज़ कॉल कर लो ज़ीरो से लेकर टू तक के लिए, और सेम चीज़ कॉल कर दो फोर के लिए से लेकर सेवन तक के लिए। देखो मैं यही बोल रहा हूँ, ज़ीरो से लेकर टू तक के लिए आप सेम चीज़ लगा दो और फोर से लेकर सेवन तक के लिए सेम चीज़ लगा दो, ठीक है। तो लगा कर देखते हैं हम लोग, देखते हैं हमारा अरे सही में सॉर्ट होता है कि नहीं, है ना। इसे यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। तो चलो ठीक है, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे सेम चीज़ इस पर लगानी है, इस पार्ट में और इस वाले पार्ट में, ठीक है। तो पहले एक काम करते हैं, पहले इसमें लगा लेते हैं। और याद रखना जो चेंजेस हम कर रहे हैं वो इसी ओरिजिनल अरे में हो रहा है और कहीं बाहर अलग से अरे नहीं ले रहे हैं हम लोग, ठीक है। ये ज़रूरी चीज़ है समझना, इसीलिए इसको इन प्लेस एल्गोरिदम भी बोलते हैं, ओके। तो चलो ठीक है, ये थ्री टू फोर है ना, इसमें भी सेम चीज़ करो। इसमें पिवट किसको चुनोगे, हर बार मैंने क्या बोला था, इसका लो ये होगा और इसका हाई ये होगा, राइट। तो एक काम करते हैं ना, इसको समझने के लिए अलग से यहाँ लिख देते हैं, लेकिन अलग से हमने अरे नहीं लिया, प्लीज़ ये याद रखना, ठीक है। मैं अलग से लिख दे रहा हूँ ताकि हौच पौच ना हो जाए वहाँ पर। थ्री टू फोर था, इसका लो यहाँ पर था और हाई यहाँ पर था। सेम दिमाग यहाँ पर भी लगाएंगे कि पिवट चुन लो लास्ट वाले एलिमेंट को, ठीक है, और इंडेक्सिंग लिख देता हूँ ज़ीरो वन टू, और ऐसा कर लो इसका रीअरेंजमेंट सच that four से लेफ्ट में सारे एलिमेंट छोटे होने चाहिए, फोर से राइट में सारे फोर से बड़े होने चाहिए। तो इसका अरेंजमेंट भी कुछ ऐसे ही हो जाएगा, एज इट इज़ रह जाएगा। क्यों? क्योंकि थ्री और टू फोर से छोटे हैं, फोर से कोई बड़ा है नहीं। तो फोर जो है अपने एकदम करेक्ट इंडेक्स में पहुंच चुका है। तो इसको मैं मार्क कर देता हूँ कि ये अब हैप्पी है। जैसे यहाँ पर याद है फाइव हैप्पी हो गया था, तो इसमें ये हैप्पी हो चुका है, ठीक है, है ना। तो यहाँ पर क्या हुआ, तो सेम चेंज एक्चुअली में यहाँ पर हो चुका है कि भाई फोर भी ना अब हैप्पी हो चुका है, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, फोर और फाइव एकदम करेक्ट जगह पर है अपने। धीरे धीरे हमारा अरे हमको मुझे सॉर्ट होते हुए दिख भी रहा है, राइट, ठीक है। तो अब जब फोर के लिए हमने किया तो यहाँ पर हम बोलेंगे ना कि चलो फोर तो अपनी जगह पे आ गया, अब तुम इस अरे को सॉल्व करके दिखा दो, इसको सॉर्ट करके दिखा दो। तो इसको भी मैं अलग से यहाँ करके दिखा देता हूँ, थ्री और ये टू, है ना। इसका लो ये है, इसका हाई ये है। फिर से सेम दिमाग लगाएंगे कि यहाँ पर <clears throat> इसको पिवट मान लो, है ना, इसको पिवट मान लिया मैंने, और ऐसा करेंगे कि लो इस पिवट से लेफ्ट में सारे एलिमेंट उससे छोटे होने चाहिए और राइट में सारे एलिमेंट उससे बड़े होने चाहिए, ठीक है। तो देखो क्या होगा, टू यहाँ पर आ जाएगा क्योंकि टू से छोटा कोई है ही नहीं, और यहाँ पर आ जाएगा मेरा राइट, <clears throat> ठीक है, जो टू से जितनी बड़े एलिमेंट है। तो इस बार टू अपने करेक्ट जगह पर पहुंच चुका है, है ना। इस बार टू अपने करेक्ट इंडेक्स पे पहुंच चुका है, ये जीरोथ इंडेक्स पर ही रहेगा, ठीक है। तो फिर से हम यही करेंगे, जो रिमेनिंग अरे है, टू के लेफ्ट साइड में कोई रिमेनिंग अरे है नहीं, टू के राइट साइड में रिमेनिंग अरे है, तो बोलेंगे इसको सॉर्ट करके ले आओ। और सिंस ये एकमात्र एलिमेंट है, ये ये खुद ब खुद सॉर्टेड है, तो देखो टू पहले आया फिर थ्री आ गया, तो ये चेंज एक्चुअली में यहाँ हो चुका होगा, है ना, क्योंकि हम हर चेंज सेम अरे में ही कर रहे हैं, है ना। टू यहाँ पर, थ्री यहाँ पर आ चुका होगा, ठीक है। तो ध्यान दो ये अरे सॉर्ट हो चुका है, है ना। सिमिलरली याद करो सेकंड हाफ को भी सॉर्ट करने के लिए मैंने भेजा होगा, यहाँ पर देखो इस यहाँ पर, तो इसने भी सेम चीज़ करके अपने आप को सॉर्ट कर लिया होगा, है ना, अपने आप को सॉर्ट कर लिया होगा, ओके। तो यहाँ पर आपको साफ साफ दिख गया कि पार्टीशन करते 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 रिकर्सिवली हर सब अरे में कैसे हमारा अरे सॉर्टेड होता जा रहा है, ठीक है। अब देखते हैं भाई पार्टीशन का जो कोड है ना, कि मान लेते हैं मुझे ये इनपुट दिया हुआ है और मैंने इसको पिवट चुना है, तो पिवट इंडेक्स कैसे निकालेंगे कि भाई पिवट इंडेक्स मतलब क्या कि ये फाइव एक्चुअली में किस इंडेक्स पे जाएगा, सच दैट कि फाइव के लेफ्ट में सारे एलिमेंट्स फाइव से इक्वल या छोटे हों और राइट साइड में सारे एलिमेंट फाइव से बड़े हों, ठीक है। ये कैसे निकालेंगे, तो इसका अब हम कोड समझते हैं भाई, पार्टीशनिंग का कोड भी हमें आना चाहिए, ठीक है, तभी तो पार्टीशनिंग का कोड लिखेंगे तो ये हमारा काम करेगा, है ना। तो चलो जल्दी से पार्टीशनिंग का कोड समझते हैं। तो चलो पार्टीशनिंग का कोड अब समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे लिखेंगे। कभी भी मेमोराइज मत करना किसी भी कोड को, ठीक है। इंट्यूशन समझो, कोड आप खुद ब खुद स्टोरी समझ के बना ही दोगे, है ना। इतना तो हम सीख ही चुके हैं कि अगर आपको स्टोरी या कंसेप्ट समझ में आ चुका है, इंट्यूशन समझ में आ चुका है, तो आप कोड कर लोगे खुद से। तो देखो ध्यान दो, हमारा गोल क्या था कि पार्टीशनिंग जब भी करनी होती थी तो लास्ट एलिमेंट को हम पिवट चुन लेते थे, है ना। तो लिख लेते हैं कि भाई मेरा पिवट एलिमेंट जो है वो कौन है, अरे का जो लास्ट एलिमेंट होगा, हाई वाले इंडेक्स में जो भी होगा, ठीक है। और हाँ, याद रखना कि ये तो अभी पूरा अरे को हमने पार्टीशन किया है। जब फाइव अपने करेक्ट जगह पर आ जाएगा, याद करो जब फाइव अपने करेक्ट जगह पर आ गया था तो लेफ्ट वाला जब हमने सॉर्टिंग के लिए भेजा था तो उसका लो ये रहा होगा, उसका हाई ये रहा होगा, तो उस केस में हम पिवट इसके लेंगे, ठीक है। स-, हर सब प्रॉब्लम का अलग-अलग, अ, पिवट होगा ना। जैसे ये अभी मेरा प्रॉब्लम ये है तो मुझे इसका पिवट, इसका हाई इंडेक्स में जो भी एलिमेंट है उसको लेना है, राइट। तो मैंने ले लिया पिवट अरे ऑफ हाई, यानी कि फाइव है मेरा पिवट। यहाँ तक क्लियर है। तो अभी, अ, अब मुझे यही पता करना है ना कि ये फाइव को एक्चुअली में कहाँ डाला जाए, मतलब एक्चुअली में ये फाइव का ओरिजिनल इंडेक्स कहाँ होगा, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पिवट इंडेक्स। लेकिन अभी मुझे नहीं पता कि पिवट इंडेक्स कहाँ होगा, राइट। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं, अ, आई पॉइंटर यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, और सिंस अभी मुझे नहीं पता कि पिवट इंडेक्स कहाँ होगा तो मैंने मान के चल लिया कि पिवट इंडेक्स यही है, इंडेक्स नंबर लो, क्योंकि मैंने आई को लो से स्टार्ट किया है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, अ, तो मैं देख लेता हूँ कि अगर पिवट इंडेक्स यही है, मतलब फाइव अगर यहाँ पर आना है तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मान लेते हैं मैं बोल रहा हूँ कि पिवट इंडेक्स यही है, मतलब फाइव यहाँ पर आने वाला है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ फाइव से राइट में सारे एलिमेंट्स फाइव से बड़े होने चाहिए। बट देख लेते हैं ऐसा है भी कि नहीं, ठीक है। पहले तो ये देख लो क्या ये एट जो है, क्या ये फाइव से छोटा है? नहीं, फाइव से छोटा तो नहीं है, कोई बात नहीं, तो आई को यहाँ बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्या ये थ्री फाइव से छोटा है? यस, फाइव से छोटा है, तो फाइव को मैं यहाँ नहीं रख सकता, मतलब है ना, क्योंकि देखो फाइव के राइट साइड में सारे बड़े एलिमेंट्स होने चाहिए, बट एक बंदा छोटा मिल गया मुझे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि पिवट इंडेक्स ये तो नहीं हो सकता। तो मैं क्या करूँगा ना, पिवट इंडेक्स में अभी जो करंटली जो एलिमेंट है वो फाइव से बड़ा है ना, तो उसको राइट साइड में मूव कर दो। कैसे मूव करोगे? इस आई से उसको स्वैप कर दो, क्योंकि फाइव से जो लोग बड़े एलिमेंट है उसको राइट साइड ही तो मूव करना है आपको, तो राइट साइड मूव कर दो। तो मैंने क्या किया, किसको किसको स्वैप मारा, देखो तो जो पिवट इंडेक्स में जो एलिमेंट है और जो, अ, करंटली आई पर जो एलिमेंट है उन दोनों को स्वैप कर दो। स्वैप करने से फ़ायदा क्या होगा कि जो बड़ा एलिमेंट है वो राइट साइड चला जाएगा, ठीक है। तो एट यहाँ आ जाएगा, थ्री यहाँ आ जाएगा, थ्री यहाँ आ गया, एट यहाँ आ गया, और पिवट इंडेक्स को भी मैं प्लस प्लस कर दूंगा। देखो पिवट इंडेक्स को मैंने यहाँ डाल दिया, पता है क्यों? क्योंकि अब मुझे लग रहा है कि हो सकता है फाइव का अल्टीमेट पोजीशन यही होने वाला है, क्योंकि देखो फाइव के लेफ्ट साइड में छोटे एलिमेंट होने चाहिए, तो छोटा है, है ना, बट हो सकता है और, और भी छोटे एलिमेंट्स आगे मुझे मिले, तो और भी मैं एक्सप्लोर करता हूँ आगे। सिंस हमने आई से स्वैप कर दिया था तो आई आगे बढ़ जाएगा, ठीक है, आई आगे बढ़ गया। क्या ये एलिमेंट छोटा है फाइव से? यस, एक और एलिमेंट मिल गया भाई जो फाइव से छोटा है, तो इसका मतलब मुझे इसको लेफ्ट साइड भेजना पड़ेगा। तो पिवट इंडेक्स में याद करो बड़ा एलिमेंट था फाइव से, तो इसको मुझे राइट साइड भेजना पड़ेगा। तो फिर से वही करेंगे, पिवट इंडेक्स में जो एलिमेंट है और आईथ एलिमेंट में जो इंडेक्स है दोनों को स्वैप मार दो। तो यहाँ पर टू आ गया और यहाँ पर एट आ गया, ठीक है। तो पिवट इंडेक्स को भी मैंने प्लस प्लस कर दिया, पिवट इंडेक्स यहाँ आ गया, और आई को भी मैंने प्लस प्लस कर दिया, आई यहाँ आ गया। अब देखो ध्यान दो, मुझे लग रहा है कि अब हो सकता है फाइव यहीं पर आएगा फ्यूचर में, है ना। तो और फाइव के लेफ्ट साइड में छोटे होने चाहिए, सही बात है, छोटे हैं, है ना, तो लग तो रहा है, बट देख लेते हैं और चेक करके, ठीक है। क्या ये एलिमेंट फाइव से बड़ा है? हाँ बड़ा है तो रहने देते हैं, कुछ नहीं करना है इसका।
छोटा होता तब दिक्कत हो जाती, जैसे ये है, है ना। तो क्या एलिमेंट फाइव से छोटा है? नहीं, छोटा नहीं है। क्या एलिमेंट फाइव से छोटा है? नहीं है। आई यहाँ पर आया, देखा मैंने, अच्छा ये एलिमेंट फाइव से छोटा है तो इसको लेफ्ट साइड होना चाहिए, इतना राइट साइड होके क्या कर रहा है ये, है ना। तो मैं पिवट इंडेक्स को बोलूँगा कि भाई स्वैप मार ले मुझसे, तो फोर यहाँ पर आ जाएगा और एट मैंने यहाँ डाल दिया और पिवट इंडेक्स को मैंने यहाँ डाल दिया, ठीक है। अब आई ऑब्वियस सी बात है, आई हाई तक जाएगा ही क्यों, मतलब फाइव ही मेरा हाई है, है ना। तो आई मेरा इधर तक ही रहेगा, ख़त्म हो गया कहानी। और अब, अब एक चीज़ ध्यान दो, पिवट इंडेक्स आपको मिल चुका है कि भाई आप फाइव को यहाँ पर डाल सकते हो, कोई चलो जल्दी से फाइव को डाल देते हैं, सेवन को हटा दो, फाइव को यहाँ डाल दो और सेवन को यहाँ डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा जो गोल है वो अचीव हो गया अगर आप ध्यान दोगे तो। क्या गोल था कि फाइव जो है वो अपने करेक्ट पोजीशन पर आ जाना चाहिए था, फाइव अपने करेक्ट पोजीशन पर आ गया है, ये कभी दोबारा इसका इंडेक्स चेंज होगा ही नहीं। फाइव के लेफ्ट साइड में सारे एलिमेंट फाइव से छोटे हैं, फाइव के राइट साइड में सारे एलिमेंट फाइव से बड़े हैं, है ना। तो ये हमने पार्टीशनिंग कर दी। देख रहे हो कितना सिंपल लॉजिक था पार्टीशनिंग का। तो देखो हमने एक्चुअली में क्या किया, हमने क्या किया था, एक आई पॉइंटर स्टार्ट किया था ज़ीरो से, और हाँ पिवट इंडेक्स मैंने स्टार्टिंग में ज़ीरो ही मान लिया था क्योंकि मुझे नहीं पता था अभी तक, है ना। ठीक है, आई ज़ीरो से स्टार्ट हुआ, आई ज़ीरो से नहीं, आई मेरा लो से स्टार्ट हुआ, लो जहाँ पर भी पॉइंट कर रहा होगा, I is less than high तक जाएगा, ठीक है, आई प्लस प्लस, है ना। फॉर लूप चलाया था हमने सिंपल सा। और हाँ आई लेस देन हाई क्यों कर रहे हैं, less than equal to high क्यों नहीं कर रहे हैं? अरे भाई हाई वाला एलिमेंट तो पिवट है ना, उसी से तो कंपेयर करना है, हाई तक क्यों ले जाओगे आई को, आई लेस देन हाई रहेगा ना, आई लो से हाई तक जाएगा, ठीक है। अब बस मैंने जब याद है मैं क्या चेक कर रहा था कि करंट एलिमेंट जो अरे आईथ इंडेक्स पर है, ठीक है, अगर वो छोटा निकल गया मेरा पिवट से, राइट, इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो आई है इसको, इसको लेफ्ट साइड जाना चाहिए क्योंकि ये छोटा है पिवट से, राइट। तो मैं क्या करूँगा, स्वैप कर दूंगा, मैं पिवट इंडेक्स के पास जाऊँगा, पी आई के पास गया, मैंने बोला कि भाई तू स्वैप हो जा, तू राइट साइड आ जा आई के पास, और अरे आई को मैंने लेफ्ट साइड भेज दिया जहाँ पर पिवट इंडेक्स था पहले, स्वैप मार दिया, ख़त्म कहानी। जैसे ही फॉर लूप ख़त्म होगा तो मैं उम्मीद करूँगा कि भाई पिवट इंडेक्स मुझे मिल चुका है, ठीक है। याद करो स्टार्टिंग में यहाँ पर सेवन था ना और यहाँ पर फाइव था पिवट, तो फॉर लूप ख़त्म हो गया था यहाँ पर, तो मैं समझ चुका हूँ कि अब पिवट इंडेक्स मुझे मिल चुका है, फाइव को वहाँ भेजने की बारी आ चुकी है। तो बस अब लास्ट में मैं क्या करूँगा कि भाई पिवट इंडेक्स में जो भी एलिमेंट अभी करंटली प्रेजेंट है उसको अरे ऑफ हाई से स्वैप मार दो, है ना। याद करो अरे ऑफ हाई में ही तो मेरा पिवट था, है ना। तो पिवट को मैंने यहाँ डाल दिया और पिवट इंडेक्स में जो ऑलरेडी सेवन था उसको मैंने यहाँ डाल दिया, ठीक है। तो मेरा एक ऑब्जेक्टिव तो पूरा हो गया कि भाई ये जो एलिमेंट है ना ये अपने करेक्ट जगह पर आ चुका है, पिवट इंडेक्स। और हाँ, मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं रिटर्न करूँ कि पिवट इंडेक्स हमने क्या निकाला, रिटर्न पिवट इंडेक्स। ये मेरा पिवट इंडेक्स है जहाँ पर मेरा पिवट एलिमेंट प्रेजेंट होगा फाइव, देखो फाइव यहाँ प्रेजेंट है, ठीक है। तो वो पिवट इंडेक्स मुझे यहाँ जैसे ही मिलेगा अपने क्विक सॉर्ट वाले कोड में, ये रहा, तो मैं क्या करूँगा, सेम सब प्रॉब्लम जीरो से लेकर पिवट इंडेक्स माइनस वन तक का और पिवट इंडेक्स प्लस वन से लेकर हाई तक का, उन लोगों को भी अब सॉर्ट करना है ना, क्योंकि पिवट इंडेक्स में जो एलिमेंट है वो तो अपने करेक्ट जगह पर आ गया, लेकिन लेफ्ट साइड में जो अरे है उसको सॉर्ट करना और बाकी जो राइट साइड में रहे उसको सॉर्ट करना, वो जिम्मेदारी है मेरी। तो मैंने क्या किया, Recursion को बोल दिया भाई तू कर देना, मैं इतना ही कर पाऊँगा, ठीक है। तो पार्टीशनिंग का कोड भी बहुत सिंपल है, है ना, आपको बस समझने की देरी थी और एक्चुअली में एग्जाम्पल से ही हमने कोड डिराइव कर लिया, आपने देखा होगा, है ना। एग्जाम्पल हमने यहाँ पर ड्राई रन क्यों किया, ताकि कोड हम लोग एग्जाम्पल से डिराइव कर सकें। इसलिए याद करने की कभी ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए कोड को, है ना, कि भाई ऐसे फॉर लूप रट लिया, रटना कभी नहीं है। कोड को रटोगे भूलना ही भूलना है आपको, कभी ना कभी भूल ही जाओगे। इसलिए एग्जाम्पल को ड्राई रन करो ना, वहाँ से स्टोरी बनाओ और उसको बिल्ड करो कोड में, ठीक है। तो यहाँ तक तो सब कुछ समझ में आ गया, है ना, और हमने अपना कोड भी कंप्लीट कर लिया। और अब एक चीज़ ध्यान दो यहाँ पर, अगर आप पार्टीशनिंग वाले कोड को देखोगे ना, ये आपका पार्टीशनिंग वाला कोड है, ये रहा, तो इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बताओ तो कितना लग रहा है। आ, मान के चलते हैं, अब एक चीज़ ध्यान दो यहाँ पर, ये देखो हाई से लो तक का जा रहा है, मतलब वर्स्ट केस से मान लो O of N time complexity लग रहा है, है ना। और ये पार्टीशन कॉल हो रहा है यहाँ पर, क्विक सॉर्ट का एग्जैक्ट कोड देखो, यहाँ पर क्विक सॉर्ट वाला Recursion बार बार कॉल हो रहा है, यहाँ पर देखो इधर इधर, और ये पार्टीशन कॉल हो रहा है। तो पार्टीशन तो ले रहा है अपना O of N worst case में, ठीक है। और सबसे बेस्ट केस सिनेरियो कब हो सकता है, जब आपका अरे हर बार एग्जैक्टली हाफ हाफ में टूटे, है ना। मतलब ऐसा हो कि आपने पार्टीशन इतनी बढ़िया की कि यहाँ पर एलिमेंट है और ये हाफ में टूटे और ये हाफ में टूटे, है ना। क्योंकि अगर हाफ में नहीं टूटेगा ना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। देखो रीज़न बताता हूँ, मान के चलते ये आपका अरे था, आपको सॉर्टिंग करनी थी, आपने पार्टीशन एलिमेंट कुछ ऐसा चुना कि वो यहाँ पर आया उसका इंडेक्स, तो इसके लेफ्ट साइड में तो कुछ नहीं रहा होगा, तो इसका राइट साइड में आप फिर इतना पर Recursion लगाओगे, ठीक है। फिर आप इतने पे Recursion लगाए तो मान के चलते हैं आपका पार्टीशन एलिमेंट कुछ ऐसा आया, ये तो पुराना वाला था, अभी ये कुछ ऐसा है नेक्स्ट पार्टीशन एलिमेंट। तो फिर लेफ्ट साइड में कुछ है नहीं तो राइट साइड में आप इतने को सॉर्ट करोगे, तो देख रहे हो ये वर्स्ट केस लग रहा है, पूरा ओ ऑफ एन लग जा रहा है, एक एक करके सारे एलिमेंट यहाँ पर अलग हो रहे हैं एक एक करके, ठीक है। तो सारे एलिमेंट को एक एक करके देखोगे तो ऑब्वियस सी बात है ओ ऑफ एन लग रहा है, वर्स्ट केस हो जा रहा है वो, है ना। लेकिन बेस्ट केस सिनेरियो कब होता है, जब आपका पिवट इंडेक्स इतना बढ़िया होता कि वो एग्जैक्टली आपके अरो को दो हाफ में तोड़ता, आप इतने इस हाफ को अलग से सॉल्व करते और इस हाफ को अलग से सॉल्व करते, ठीक है। फिर ये भी अलग अलग हाफ में टूटता ये भी अलग अलग हाफ में टूटता। तो देख रहे हो इसका जो Recursion ट्री बना है देखो कितना छोटा है, लेकिन उसका जो Recursion ट्री बना था याद करो ये हुआ, तो इसके बाद इतना को आपको सॉर्ट करना है, फिर इसके बाद ये सॉर्ट हुआ, फिर इतना को नीचे सॉर्ट करना, तो ये बहुत लंबा ट्री चला जाएगा, लीनियर चला जाएगा, है ना, उसका डेप्थ लीनियर जाएगा। लेकिन इसका डेप्थ देखो, हर बार आपका अरे जो है बेस्ट केस क्या होगा कि वो हाफ साइज में टूटे, है ना, exactly N by two size में टूटे, यहाँ पर एन बाई टू, यहाँ पर N by two, best case scenario बता रहा हूँ, ठीक है, ये आपका बेस्ट केस होगा। तो मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि ओवरऑल जो Quick Sort का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगा, देखो ध्यान दो, पार्टीशनिंग में ओ ऑफ एन लगा मान लेते हैं, ठीक है, पार्टीशनिंग में ओ ऑफ एन लगा, ठीक है, तो मैं इसको ऐसे लिख दे रहा हूँ, एन टाइम लगा पार्टीशनिंग में, और उसके बाद हमने Quick Sort कॉल किया। बेस्ट केस मान के चलते हैं कि हाफ हाफ में टूट गया दोनों अरे, तो दो बार Quick Sort कॉल किया आपने, है ना, तो आपने दो बार Quick Sort कॉल किया तो T N by two plus T N by two, है ना। इसको अगर ऐसे करके लिखोगे तो इसको ऐसे लिख सकते हो ना, two times T N by two, है ना। ये Recursion कॉल किया था एन बाई टू साइज अरे के लिए, और जो remaining N by two size कर रहा था उसके लिए Recursion कॉल किया था, और पार्टीशन में एन टाइम्स लग रहा है, ये आपने देख लिया था वर्स्ट केस में, प्लस एन लिख दिया मैंने। यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा आपको सब कुछ। अब देखो ध्यान दो, इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हो, वापस से टी एन बाई टू को आप खोलो तो कुछ ऐसा दिखेगा आपको, टू टाइम्स, देखो याद करो ये टी एन है ना, ये टी एन है, अगर मान लेते हैं ये टी एन बाई टू की आपको वैल्यू चाहिए तो इस टी एन की जगह T N, N by two put करोगे तो क्या होगा, two times T of N by four हो जाएगा, ठीक है, प्लस एन होगा, एन बाई टू होगा सॉरी, क्योंकि देखो एन के लिए two T N by two plus N है ना, तो एन बाई टू के लिए क्या होगा, two T N by four plus N by two होगा, है ना, ठीक है। और ये वाला टू जो है वो तो ये है ना, और ये वाला एन मैंने यहाँ लिख दिया प्लस, ठीक है। ये टी एन बाई टू को मैंने खोल दिया है फर्दर, तो इसको वापस से रिजॉल्व कर लेते हैं, टू टू ज़ा four times T of N by four plus two into N by two यानी कि एन, और बाहर जो एन था वो, तो इसको ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, four into T N by four plus two times N है, ठीक है। तो इसका अगर जनरलाइज वर्जन लिखोगे तो इसको ऐसे लिख सकते हो, टू का power K into T of N by two का पावर के प्लस के एन लिख सकते हो। जनरलाइज फॉर्मेट में लिख दिया क्योंकि देखो ये टू का पावर टू है, ये जो डिवाइडेड बाई फोर है, फोर बजे टू का पावर टू है, तो ये दोनों सेम हो गया। और ये जितना फोर का पावर है, फोर जितने का पावर है, टू का पावर टू है ना, तो उतना टाइम्स के एन हो गया, है ना। तो मैंने जेनरिक फॉर्म में लिख दिया, मैंने क्या लिख दिया यहाँ पर, टी ऑफ के लिख दिया यहाँ पर, है ना, ठीक है। यहाँ तक तो समझ में आ गया।
तो मैं ये कब तक जाऊँगा, जब तक मेरा ये जो है वन ना हो जाए, टी ऑफ वन ना हो जाए, है ना। Recursion जब मेरा रुक ना जाए, तो जब Recursion ख़त्म हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। और क्या, कांस्टेंट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मतलब जब Recursion हमारा रुकेगा कब, जब ये कॉल होना बंद हो जाए। ये कॉल होना कब बंद होगा, जब ये वन हो जाए, टी ऑफ वन ना हो जाए। इसका मतलब क्या हुआ, एन बाई टू का पावर के वन ना हो जाए। एन बाई टू का पावर के वन हो जाएगा तो ये टी ऑफ वन हो जाएगा, तो ये रुक जाएगा हमारा Recursion, है ना, ठीक है। तो इसको वन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, N is equal to two का पावर के हो जाएगा, दोनों तरफ लॉग लगाओगे तो के हो जाएगा मेरा log of N to the base two. तो देखो हमने के निकाल लिया। याद करो स्टार्टिंग में जो मेरा playlist था ना Recursion का, मैंने ये सब बेसिक सिखाया था, फिर भी मैं दोबारा आज कर रहा हूँ ताकि आपका रिविजन हो जाए। के की वैल्यू यहाँ पुट करो, देखो क्या हो जाएगा। <clears throat> के की वैल्यू पुट करो इसी इक्वेशन में, क्या हो जाएगा, टू का पावर के था ना, तो के की जगह log of n to the base two कर देते हैं, log of n to the base two plus sorry into T of one हो चुका है ये तो अब, है ना, ये तो टी ऑफ वन हो चुका है, प्लस के इंटू एन है, मतलब log of n to the base two into n है, है ना। के के जगह बस हमने क्या किया, ये वैल्यू पुट कर दी। तो इसको रिजॉल्व करते हैं, टी ऑफ वन तो कांस्टेंट है तो उसको हटा दो, वन हो गया वो। Two of log of n, log of n to the base two, इसकी वैल्यू रिजॉल्व करोगे तो एन आ जाएगा ये, ठीक है। ये आपको ऑलरेडी पता होगा, मैथमेटिकल है ये, ठीक है। ये इस फॉर्मेट में ए का power log of b to the, to the base a, ये बी हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो रिजॉल्व होके ये एन हो गया, ये तो मेरा वन था, प्लस लिखा, अरे देखो log of n into n, इसको ऐसे लिख सकते हो ना, n into log of n to the base two, ठीक है। अब ये तो बड़ा वैल्यू है ना इसके कंपैरिजन में, तो बड़े वैल्यू को जब वर्स्ट केस निकालना होता तो बड़े वैल्यू को मतलब हायर इनपुट के लिए ये तो नेग्लिजिबल हो जाएगा इस केस में, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका मान लेंगे कि वर्स्ट केस टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो है n into log of n, ठीक है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इसका ये निकल के आ गया। बहुत ज़रूरी था इसको समझना, है ना। एक जो स्पेशली जो Freshers हैं उनसे डेफिनेटली पूछा जा सकता है कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकाल कर दिखाओ Recursion का यूजिंग दिस मेथड, ऐसे। तो आपको समझाना पड़ेगा कि ये टी एन बाई टू क्यों हुआ, क्योंकि आप बेस्ट केस मान रहे हो कि जो पहला हाफ वाला अरे है वो एकदम हाफ साइज में टूटा है, दूसरा साइज वाला अरे है वो भी हाफ साइज में टूटा है, दो बार Recursion कॉल किया इसीलिए T N by two, T N by two लिख दिया। और जो पार्टीशन हमने किया है ना, उसमें ओ ऑफ एन लग रहा था, तो ये मेरा पार्टीशन का है। यही तीन स्टेप तो कर रहे थे हम लोग Quick Sort में, इसको बस जेनरिक फॉर्म में सॉल्व कर दिया हमने, ठीक है। और सॉल्व करने पर O of n log n आया अप्रॉक्सीमेटली। तो पता है ये एक्चुअली में आपका बेस्ट केस and average case time complexity है, ठीक है। लेकिन वर्स्ट केस बहुत ज़रूरी है, इंटरव्यू में मोस्ट प्रॉब्ली पूछा जा सकता है, स्पेशली Freshers से। याद करो वर्स्ट केस में क्या होता था कि भाई ये जो हमारा अरे था ना, वो हर बार हाफ में नहीं टूट रहा था, मतलब पिवट इंडेक्स एकदम यहाँ नहीं मिल रहा था हाफ हाफ में कि इधर हाफ हो जाए इधर हाफ, ऐसा नहीं। वर्स्ट केस में क्या हो रहा था कि पिवट इंडेक्स यहाँ मिल रहा था। तो नेक्स्ट टाइम जो आपका अरे आ रहा था, देख रहे हो, वो N by one, N minus one size का अरे आ रहा था। फिर आप इस एन माइनस वन में सॉर्टिंग कर रहे थे, है ना। सबसे वर्स्ट केस तो वही हो रहा था। इसका मतलब क्या हो रहा था, T of N is equal to, याद करो बेस्ट केस क्या था कि लेफ्ट हाफ भी एन बाई टू होता, राइट हाफ भी एन बाई टू होता, और पार्टीशनिंग का तो एन लग रहा था। इस बार एन बाई टू नहीं है, इस बार लेफ्ट हाफ में तो कुछ बचा ही नहीं, पार्टीशनर यहाँ पर है, लेफ्ट हाफ में कुछ है ही नहीं, बस राइट साइड बचा, ठीक है। और राइट साइड का लेंथ कितना है, एन माइनस वन है, तो लेफ्ट हाफ में कुछ है ही नहीं, तो इसको हटा दिया मैंने, और राइट साइड में एन माइनस वन लेंथ बचा था, उसमें अब आपको सेम चीज़ करना है। तो देख रहे हो यहाँ पर मैंने T of N minus one किया, और क्यों किया फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, वर्स्ट केस लेके चल रहा हूँ कि जो पार्टीशनिंग आपने की कुछ ऐसा टूटा, पार्टीशनिंग कुछ ऐसा हुआ कि पिवट इंडेक्स आपको यहाँ मिला, यहाँ पर, तो इसका लेफ्ट साइड है ही नहीं ना, तो लेफ्ट साइड वाला Recursion जब कॉल करोगे तो रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि लेफ्ट साइड में कोई अरे है ही नहीं, है ना। लेफ्ट साइड वाला जब Recursion कॉल करोगे, ये वाला कॉल करोगे तो रिटर्न हो जाएगा, क्योंकि लेफ्ट साइड में अरे बचा ही नहीं पार्टीशनर के, तो राइट साइड वाला ही सिर्फ कॉल होगा, है ना। और राइट साइड में कितने एलिमेंट्स बचे, एन माइनस वन एलिमेंट बचे, ठीक है। बहुत ज़रूरी था ये समझना, और पूरा डेप्थ में आपको मैं जानबूझकर बता रहा हूँ ताकि ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए कि वर्स्ट केस में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा। तो याद करने की ज़रूरत ही नहीं, यहाँ से डिराइव कर लेंगे। T of N minus one है ना, T N equal to T of N minus one है, तो इसको वापस से खोल दो। अगर टी एन ये है तो T of N minus one क्या होगा, T of N minus two plus N minus one, ठीक है। ये तो T of N minus one को मैंने खोल दिया और बाहर में आया प्लस एन, ठीक है। उसके बाद फर्दर इसको खोलोगे तो T of N minus three, याद करो इसको ऐड करो तो क्या हो जाएगा, टू एन आ जाएगा ना। अ, रुक जाओ, इसको पहले रिजॉल्व कर लेते हैं। T of N minus two था plus two N minus one हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद T of N minus three हो जाएगा plus three N minus two हो जाएगा, है ना। कुछ ऐसे ही होता चला जाएगा। T of N minus four हो जाएगा plus four N minus three हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही चलता जाएगा। तो इसको जेनरिक फॉर्म में कैसे लिखेंगे, T of N minus K plus K into N, ठीक है, माइनस ऑफ के माइनस वन, कुछ ऐसा जेनरिक फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। तो ये रुकेगा कब ये Recursion, जब ये मेरा कांस्टेंट हो जाएगा। तो कांस्टेंट कब होता है, जब टी ऑफ वन हो जाता है, मतलब एन माइनस के जब क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यहाँ पर के को निकाल लो, के is equal to क्या हो जाएगा, एन माइनस वन हो जाएगा। अब इस के को यहाँ पुट कर दो, देखो क्या आ जाएगा। जब के को यहाँ पुट करोगे तो हो जाएगा T of N minus K के जगह एन माइनस वन पुट करोगे के की जगह आपने एन माइनस वन पुट कर दिया, प्लस के की जगह एन माइनस वन पुट कर दिया इंटू एन माइनस के की जगह एन माइनस वन पुट कर दिया माइनस वन, ठीक है। तो ये तो देखो टी ऑफ वन हो जाएगा मेरा, तो ये तो कांस्टेंट हो गया, प्लस ये देखो एन स्क्वायर माइनस एन हो गया, यहाँ पर minus n, plus one minus one ये कट गया, ठीक है। तो ये तो कांस्टेंट हो गया। सबसे बड़ा टर्म है उसी को लेंगे ना, क्योंकि जब बहुत बड़ी वैल्यू होगी तो ये लोग जो हैं ये नेग्लिजिबल होंगे एन स्क्वायर के कंपैरिजन में। तो सबसे बड़ा वैल्यू मेरा क्या है, एन स्क्वायर है। तो मेरा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी किसके बराबर हो गया, proportional to O of n square हो गया, क्योंकि एन स्क्वायर सबसे बड़ा टर्म था यहाँ पर, ठीक है। तो देखना आपने वर्स्ट केस में time complexity O of n square है, इसीलिए Quick Sort का अगर कोई आपसे पूछे कि best and average time complexity क्या है, O of n log n है। लेकिन वर्स्ट केस क्या होगा, जब बहुत घटिया आपने पार्टीशनिंग करी है, ओ ऑफ एन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ तक तो समझ में आ गया। ये तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गया। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी मैंने आपको कैसे बोला था देखने, याद करो हम यहाँ पर एक्स्ट्रा स्पेस ले ही नहीं रहे हैं, जो अरे है उसी में मॉडिफिकेशन कर रहे हैं बस, ठीक है। तो ऑक्सिलरी स्पेस आपको पता होना चाहिए, ऑक्सिलरी स्पेस क्या है, अगर आप मेरा ये playlist फॉलो करते आ रहे हो तो। तो ऑक्सिलरी स्पेस मतलब हमने एक्स्ट्रा स्पेस कोई नहीं लिया, तो ओ ऑफ वन है। लेकिन हाँ, हमने Recursion कॉल किया है ना, तो Recursion में Recursion का स्टैक स्पेस जितना लगेगा वो हमने स्पेस लिया है। तो बेस्ट केस में कितना स्पेस लिया होगा याद करो, हमारा जो अरे था बेस्ट केस में Recursion में जब कॉल करते थे तो ये हाफ में टूट जाता था, राइट, फिर वो फर्दर हाफ में टूटता था, है ना। तो पहले साइज़ एन था, फिर एन बाई टू साइज़ का हुआ, फिर एन बाई फोर साइज़ का हुआ, एंड सो ऑन, है ना। तो साइज़ हाफ बाई हाफ होते चला जा रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है जब भी साइज़, अ, हाफ होते चला जाए, होता चला जाए, कितना Recursion कॉल होगा, लॉग ऑफ एन जा सकता है वो वर्स्ट केस में, है ना। ये तो आपको पता ही होगा कि मान लेते हैं किसी का एन है साइज़, फिर वो एन बाई टू हो गया, फिर दोबारा एन बाई टू हो गया, फिर बाई टू हो गया, फिर बाई टू हो गया, तो कब तक रुक, अ, ये वन हो जाएगा, डिवाइड होते होते लॉग ऑफ एन टाइम्स लगेगा उसको, है ना। तो इसीलिए इतनी बार Recursion कॉल होगा जब तक हम ख़त्म ना हो जाए वो, है ना। पहले साइज़ एन का हमने Recursion सॉरी Quick Sort देख रहे थे, फिर एन बाई टू साइज़ का Recursion के लिए कॉल किया, फिर एन बाई फोर के लिए एंड सो ऑन, लास्ट में वन लेंथ का बचेगा तो Recursion कॉल ही नहीं करेंगे। तो कितना डेप्थ हुआ देखो, तो इसका लॉग ऑफ एन डेप्थ हुआ ना ट्री का, ट्री का डेप्थ लॉग ऑफ एन हुआ, इसीलिए स्पेस जो लगेगा हमारा Recursion स्टैक का वो O of log of n लगेगा, ठीक है। ये बेस्ट केस हो गया। लेकिन वर्स्ट केस याद करो मैंने आपको क्या बताया था वर्स्ट केस में, कि भाई जो आपका अरे हुआ, मान लेते पिवट ये निकल गया, तो नेक्स्ट Recursion में ये पूरा का पूरा अरे जाएगा, जिसका लेंथ एन माइनस वन है। फिर नेक्स्ट Recursion में ये पूरा अरे जाएगा जिसका लेंथ एन माइनस टू है, and so on so on so on जाते जाते कब तक ये वन पहुंचेगा, जब पूरा एन डेप्थ तक पहुंचेगा। पहले एन था लेंथ, फिर एन माइनस वन हुआ, फिर एन माइनस टू हुआ, n minus three and so on one तक। तो डेप्थ देख रहे हो, डेप्थ इसका एन हो गया डेप्थ, है ना। तो वर्स्ट केस में क्या हो जाएगा कि आप ओ ऑफ एन स्पेस ले रहे होगे Recursion का, Recursion स्टैक स्पेस का, ठीक है। तो टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में ज़्यादा मैंने ध्यान दिया है क्योंकि इंटरव्यू में वहाँ फोकस करते हैं लोग, लेकिन सिंस ये playlist Recursion का है तो Recursion भी मैंने इसीलिए डेप्थ में समझाया आपको कि Recursion का सिंप्लिसिटी ही उसका ब्यूटी है, है ना। सिंपली हमने देखो तीन लाइन लिखा कि भाई पार्टीशन कर, लेफ्ट साइड पे क्विक सॉर्ट मार, राइट साइड में क्विक सॉर्ट मार, कहानी खत्म, दैट्स इट, इतना ही कोड है इसका। पार्टीशनिंग का कोड मैंने आपको समझा दिया है, जल्दी से कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं। तो चलो यहाँ पर क्विक सॉर्ट को सॉल्व करते हैं, गीक्स फॉर गीक्स में दे रखा है और काफ़ी कंपनीज ने पूछा तो देखो फेमस तो है ही ये काफ़ी, राइट। तो देखते हैं यहाँ पर, आ, सबसे पहले क्विक सॉर्ट का फंक्शन कंप्लीट करते हैं। अरे दे रखा है, लो दे रखा है और हाई दे रखा है। तो मैंने आपको पहले ही बताया था ना कि अगर लो ग्रेटर देन हाई हो जाए तब तो सॉर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है ना, ख़त्म हो गया आपका अरे, तो रिटर्न हो जाओ सिंपली। या फिर इज इक्वल टू भी अगर हाई हुआ ना, याद करो मान लेते हैं आपके अरे में एक ही एलिमेंट है, तो ऑब्वियस है लो यही है हाई यही है, तो इसको क्या सॉर्ट करोगे, एक ही एलिमेंट तो है। तो यानी कि लो ग्रेटर देन या इक्वल टू हाई भी होगा ना तब भी रिटर्न कर जाओ, सॉर्टिंग की ज़रूरत है ही नहीं। उसके बाद याद करो पिवट इंडेक्स निकालते थे पी आई, उसके लिए पार्टीशन कॉल करते थे, पार्टीशन भी यहाँ दे रखा है, तो अरे भेजते थे, लो भेजते थे और हाई भेजते थे, ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर है। तो अब पार्टीशन कॉल हो गया, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये जो अरे है ये मॉडिफाई होकर कुछ ऐसा हो गया होगा कि पार्टीशन इंडेक्स में जो एलिमेंट है वो अपने करेक्ट पोजीशन पर आ गया होगा, उसके लेफ्ट साइड में जो एलिमेंट होंगे यानी कि zero to partition index minus one तक के एलिमेंट को, वो सारे इस पार्टीशन इंडेक्स के एलिमेंट से छोटे होंगे, तो बस मुझे उन लोगों को सॉर्ट करना है। तो मैं दोबारा से क्विक सॉर्ट कॉल करूँगा और बोलूँगा कि भाई मैंने पार्टीशन इंडेक्स में जो एलिमेंट है उसको करेक्ट जगह पे ले आया हूँ, बाकी तुम इसके लेफ्ट साइड में जो एलिमेंट है लो से लेकर पार्टीशन इंडेक्स माइनस वन तक के एलिमेंट को उसको सॉर्ट कर देना, और उसके जो राइट साइड में जो एलिमेंट होंगे यानी कि पार्टीशन इंडेक्स प्लस वन से लेकर हाई तक के जो एलिमेंट होंगे उसको सॉर्ट कर देना। बस मेरा काम यहीं पर ख़त्म हो गया, हमारा क्विक सॉर्ट यहीं पर ख़त्म हो गया, बस हमें बस पार्टीशन अब डिफाइन कर देना है, ठीक है। तो पार्टीशन भी बहुत सिंपल है, मैंने बोला था कि पिवट इंडेक्स किसी को भी ले लो, तो मैंने पिवट इंडेक्स हमेशा हाई वाले एलिमेंट को लिया, ठीक है। आप रैंडम भी किसी को ले सकते हो, और पिवट, हमें पिवट इंडेक्स भी तो चाहिए, तो अभी मुझे पता नहीं है कि पिवट इंडेक्स कौन है, तो मैंने लो पर असाइन कर दिया उसको, ठीक है। ओके, अब स्टार्ट करते हैं अपना for int I is equal to low से स्टार्ट करेंगे, I is less than high तक जाएगा, आई प्लस प्लस, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, मैं क्या चेक करूँगा कि अगर जो करंट वाला एलिमेंट है आईथ एलिमेंट, अगर वो छोटा निकल आया पिवट से ठीक है। और हाँ, छोटा या तो इक्वल भी रहा ना तब भी उसको लेफ्ट साइड ही शिफ्ट कर देंगे, है ना। पिवट में जो भी एलिमेंट था, जो भी एलिमेंट जो पिवट के इक्वल है या पिवट से छोटे हैं उसको लेफ्ट साइड में मूव कर देंगे। तो लेफ्ट साइड मूव कैसे करते थे, इस आईथ एलिमेंट को लेफ्ट साइड मूव करेंगे तो लेफ्ट साइड में याद है पिवट इंडेक्स खड़ा हुआ था हमारे लिए, तो पिवट इंडेक्स को बोलेंगे कि भाई इससे स्वैप मार लो, पिवट इंडेक्स को प्लस प्लस कर दो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। और आई प्लस प्लस तो मेरा हो ही रहा है यहाँ पर, ठीक है। और लास्ट में हमें क्या करना है कि पिवट इंडेक्स में जो भी एलिमेंट है A R R of P of I उसको स्वैप कर देंगे ए आर आर ऑफ जो पिवट अभी एक्चुअली में कहाँ प्रेजेंट है, अरे ऑफ हाई में प्रेजेंट है ना, देखो तो अरे ऑफ हाई में से स्वैप कर देंगे करेंटली पिवट इंडेक्स से जो भी एलिमेंट है, है ना, और रिटर्न कर दो पिवट इंडेक्स। तो हमने यहाँ पर पिवट इंडेक्स रिटर्न कर दिया। ओके, कंपाइल एंड रन करके देखते हैं। देखो indeed we have pass the test cases. Submit करके देखते हैं, we should be able to pass all the test cases. और आपको Java Code भी मिल जाएगा। देखो ध्यान दो, Quick Sort में जाओगे Recursion के अंदर होगा, उसमें C प्लस प्लस का कोड भी है, जावा का कोड भी है, ठीक है। और मैंने सब कुछ दे रखा है, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, ताकि आपको सारा कुछ समझ में आ जाए। और इसका PDF Notes आपको मेरे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो see you guys in the next video, thank you.